योग, योगा, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, योग थेरेपी, योग योग योग। आज से हो गया है काउंटडाउन शुरू, एक महीने बाद है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। योग की बात तो सब करते हैं, पर योग क्यों? क्या कारण है कि महान वैदिक सनातन संस्कृति ने विश्व को योग दिया? क्या कारण है कि आज पूरा विश्व बाहें फैला करके योग को अपना रहा है? आइए करते हैं इसका वैज्ञानिक विश्लेषण। नमस्ते, मैं हूं Acharya Pratishtha. स्वागत है आपका FridayFactsWithAcharyaPratishtha InsightToIndianCulture के इस विशेष एपिसोड में, जिसमें हम बात कर रहे हैं कि भारत ने पूरे विश्व को योग दिया क्यों। हम हमेशा आपसे कहते हैं कि हमारे ऋषि मुनि वैज्ञानिक थे, वो जानते थे, वो विज्ञान को जानते थे और उन्होंने इसीलिए वो सब हमें डे टू डे लाइफ में हमारी संस्कृति की जड़ों में डाल करके दिया कि हम उसे जीवन में अपनाएं। योग, जिसका उद्गम हिरण्यगर्भ से बताया जाता है, जिसके प्रणेता योगीराज शिव, जिसका उल्लेख हमारे वेदों में आता है, जो हमारे सबसे ट्रेडिशनल और पुराने टेक्स्ट हैं, जिसमें साफ-साफ आता है कि वेदों में कई जगह पर योग की चर्चा की गई है। वेद विश्व के ज्ञान विज्ञान के भंडार हैं। वेदों का मुख्य प्रतिपाद्य विषय आध्यात्मिक उन्नति करना है। इसके लिए यज्ञ, उपासना, पूजा व अन्य कर्मकांडों का वर्णन किया गया है। इन सब से पूर्व योग साधना का विधान किया गया है। मानव का कोई भी कर्म बिना योग के पूर्णतः सिद्ध नहीं होता। इस बात से ये सिद्ध होता है कि वेदों में भी योग विद्या को कितना महत्व दिया गया है। जिन इंद्र अग्नि देवता के बिना यज्ञ, ज्ञानी का यज्ञ भी सफल नहीं होता, उसी में ज्ञानियों को अपनी बुद्धि और कर्मों का योग करना चाहिए। उसी देव में उन्हें अपनी बुद्धि और कर्मों को अन्य रूप से एकाग्र करना चाहिए। योग हमारी संस्कृति सिर्फ नहीं है, संस्कृति की जड़ है। योग के बिना जीवन में कुछ भी नहीं है। आज के इस एपिसोड को तीन हिस्सों में बांटेंगे। पहले, भारत का सांस्कृतिक योग क्यों भारत ने विश्व भर को दिया। दूसरा, आज के परिवेश में योग, और तीसरा, क्या योग जब योगा बन गया तो क्या हुआ। ये तो आप सब समझ ही गए कि योग भारत ने विश्व को दिया। योग क्यों अनिवार्य है? क्योंकि जीवन में हम जो भी कुछ प्राप्त करना चाहते हैं वो सब योग से प्राप्त हो सकता है। फिर चाहे हम तन की बात करें, मन की बात करें, धन की बात करें, जीवन की बात करें। अंग्रेजी में हम कहते हैं ना अक्सर, आपने हमें कई बार सुना होगा, yoga is a science that touches all the levels of human life, whether we talk about physical level, mental level, social level, emotional level, financial level and even spiritual level. जो भी कुछ जीवन में प्राप्त करने योग्य है वो सब योग से प्राप्त हो सकता है। अगर तन की बात करें तो जब आप सुबह उठते हैं, अपने गाड़ी को भी चेक करते हो ना घर से निकलने से पहले, हवा ठीक है, इंजन ठीक है, पेट्रोल है कि नहीं, पर ये मशीन जो परमात्मा ने दी इसको हम चेक ही नहीं करते हैं और सीधा सीधा उठते के साथ इससे काम लेना आरंभ कर देते हैं। सिर्फ अगर आप प्रातःकाल 20 से 30 मिनट योग साधना के लिए निकालें तो आपकी ये मशीन हमेशा अच्छे से काम करेगी। लेकिन ये और भी महत्वपूर्ण है समझना कि शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम, शरीर का ध्यान तो रखना है, लेकिन इसलिए नहीं कि ये भोगायतन है, इसलिए कि ये मोक्षायतन है, क्योंकि इस शरीर से मुझे वो प्राप्त करना है जो मेरे जीवन का हायर ऑब्जेक्टिव है, आत्मा की उन्नति। और योग का की परिभाषा में ही सारी बात सिमट जाती है। पहला योग कर्मसु कौशलम, full perfection in your work is yoga. जब आप पूरे परफेक्शन के साथ अपने काम को करते हैं तो योग घटित होता है। So if you want to be perfect in anything in your life, your your personal life, your professional life, your social life, anything, you have to be a yogi. समत्वम योग उच्यते। जब हम यूनानिमिटी को पा लेते हैं, जब हम समानता को पा लेते हैं, तब योग घटित होता है। दुखी हो गए, सुखी हो गए, परेशान हो गए, खुश हो गए, एक्साइटेड हो गए, यही सब में जीवन निकल रहा है। यूनानिमिटी नहीं है, संयम नहीं है, समानता नहीं है। उस समानता को पाना योग है। और इमेजिन करो कि तुम्हारी लाइफ ऐसी कि ना तुम दुख में दुखी, ना तुम सुख में सुखी, सिर्फ आनंद में स्थित हो, शांति में स्थित हो, तो आनंद ही आनंद जीवन में रह जाएगा। ये हमें योग सिखाता है। और सबसे महत्वपूर्ण, संयोगो योग इत्युक्तो जीवात्मा परमात्मन हो, joining your personal soul to the universal soul is yoga. अध्यात्म क्या है? अधिजमा आत्म। जब आपकी आत्मा की उन्नति हो, वो रेज हो, तो जब आत्म रेज होगा तो परम आत्म में लीन हो जाएगा और वहाँ योग घटित हो जाता है। तो जीवन में शरीर को फिट रखना चाहते हो योग करो, मन को शांत रखना चाहते हो योग करो, आत्मा को उन्नत करना चाहते हो योग करो। बलवान, गुणवान, शक्तिमान, धनवान, ये सब योग आपको बनाता है। अब बात करते हैं कि आज के परिवेश में योग, अगर हम आज के परिवेश में योग देखें तो निश्चित रूप से ये तो हमें समझ में आ गया कि भारत ने योग पूरे विश्व को दिया है, पर योग एक ऐसी विधा है जिसे खुली बाहों से पूरे विश्व ने अपनाया है। क्यों? क्योंकि जितने भी धर्म पथ हैं वो सब हमें योगस्थ स्थिति की ओर ले जाते हैं, चाहे उसे हम इस्लाम में वस्ल कहें, दीदार कहें, क्रिश्चियनिटी में सेल्फ रियलाइजेशन कहें, या हिंदुइज्म में आत्म साक्षात्कार कहें। पर इस सत्य को आप नहीं झुटला सकते कि योग की जो जड़ें हैं वो सनातन संस्कृति में है, वैदिक संस्कृति में है। लेकिन इस सत्य को भी नहीं झुटलाया जा सकता कि इसके द्वार सबके लिए खुले हैं और आज पूरा विश्व योग को अपना रहा है। लेकिन जिस रूप में अपना रहा है, क्या वो सही है? क्या योग का योगा बन जाना, प्राणायाम का प्राणायामा बन जाना, ध्यान का ध्याना बन जाना, ध्यान का माइंडफुलनेस बन जाना, जबकि माइंड एम्प्टी होने पर ध्यान लगता है, पर यहाँ तो माइंड फुल हो गया।
योग सिर्फ कसरत नहीं है। I belonging to family of yogis, हमने योग की यात्रा को योग से योगा बनते देखा, योगा एंड प्राणायाम बनते देखा, योगा एंड मेडिटेशन बनते देखा। मेडिटेशन को अलग कर दिया, प्राणायाम को अलग कर दिया, फिर कहते हैं योग सिर्फ कसरत है। Yoga is not only a mere set of physical exercises. Yoga एक जीवन शैली है जिसका अभिन्न अंग है यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। समाधि की स्थिति तक योग हमें ले जाता है। तो इसलिए उसको ये पावर योगा हो गया, ये न्यूड योगा हो गया, ये आयरन योगा हो गया, ये बियर योगा हो गया, ये फेस योगा हो गया, ये हैंड योगा हो गया, ये हिप योगा हो गया, ये एब्डोमिनल योगा हो गया। नहीं, आप योग तो योग ही है, ये एब्डोमिनल के लिए योग हो गया, ये फेस के लिए योग हो गया। Yoga for face, you can not call it face yoga, you can not call it abdominal yoga, you can not call it power yoga. Yoga जो पावर गेन करने के लिए, योग का वो पार्ट जो पावर देगा, योग का वो पार्ट जो स्ट्रेंथ देगा, ये हमारे लिए महत्वपूर्ण है कि हम ये समझें कि अगर भारत ने विश्व को योग दिया है तो योग को खंडित ना करें, योग को बदलने का प्रयास ना करें। हाँ, हम कुछ नया एक्सपेरिमेंट करें, हम बताएं कि हमारा नया एक्सपेरिमेंट है, लेकिन जो ट्रेडिशनल है, जो सांस्कृतिक है, उसे खंडित करने का प्रयास ना करें। ये हुआ आज का FridayFactsWithAcharyaPratishtha। आप सभी को आगामी अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की शुभकामनाएं। 21 मई से प्रतिवर्ष भारत योग, मोक्षायतन योग संस्थान अनेक अनेक गतिविधियां लेकर के आता है और इस वर्ष भी वो गतिविधियां आएंगी। आप जुड़े रहें हमारे साथ। FridayFactsWithAcharyaPratishtha हर शुक्रवार को जुड़िए और स्वस्थ रहिए, आनंदित रहिए, अपनी संस्कृति पर गौरवान्वित अनुभव कीजिए। हरिओम।